दोस्तो आपका स्वागत है आज के इस नए वीडियो में मैं हूँ आपका होश्च सुदर्शन आज हमाया है देव मोटर्स टाटा मोटर्स शोरूम डबेबिवाडी पूने ये शोरूम आपको टाटा कार्स के साथ बहुत सारे सर्वीसेश भी ओफर करता है दोस्तो आज हमारे सामने टाटा की मोस्ट डिमांडेड कॉमपेक्ट इसी टाटा पंच फाइस्टार ग्लोबल एनकेप सिप्टी रेटिंग के साथ ये कार आती है यानि दुनिया की सेपेस्ट कार है बहुत सारे सेप्टी फीचर्स आपको इस कार में लोडेड मिलते है एसप, रिवस परकिंग कैमेरा, आइसो फिक्स, टायर प्रिशर मौनिटरिंग सिस्टिम के साथ ये कार आती है टाटा पंच में आपको मिलता है 1.2 लीटर पेट्रोल इंजिन, ये प्रोडूस करता है 87 BHP पाउर और 150 Nm टॉर्क ये कार 5-speed manual transmission और automatic gearbox में अवेलेबल है टाटा पंच के main competitors है, रेनल्ड काईगर, हुंडा एक्स्टर, टोयोटा अरबन क्रूजर टाइजर, मारती सुजुकी ब्रेजा, हुंडा वेन्यू, मारती सुजुकी फ्रोंक्स, टाटा नेक्स ओन आज किस वीडियो में हम जानने वाले टाटा पंच के features, specification, performance, color options, variants, prices और manufacturing warranty के बारे में कार के सबी details जानने के लिए वीडियो के अंतक जुड़ी रहेगा पेटल और CNG fuel options में ये कार आवेलेबल है पंच का best variant है Pure EMT, बेस variant की 1.0 प्राइसे 6.13 लाक रुपीज दोस्तो आज हमारे सामने है Tata Punch Creative Plus EMT, इस variant की 1.0 प्राइसे 9.60 लाक रुपीज फंट में Tata का logo ब्लैक कलर में ग्रिल मिलता है हैलोजन प्रोजेटर हेड लाइट्स के साथे कार आती है, टेल लाइट्स और डे टाइम रनिंग लाइट्स ये लेडी मिलती है फोगलेट्स आपको इस कार में हैलोजन मिलते है, कार के लुक्स का फेट ट्रेक के लगते है दोस्तों हम बात करने वाली सकार के सस्पेंशन ब्रेक, स्टेरिंग और टाइस के बारे में 16 इंच के डाइमंड कट अलव विल्स के साथ ये कार आती है, फ्रंट और रियर टायर की सैज है 195 by 60 R16 की स्क्रिन के ओपर में इस कार के टायर सैज देख रहे है Front में मिलता है independent lower wiz one Mac version strut with coil spring suspension Rear में मिलता है semi independent twist beam with coil spring and shock absorber suspension Piano black color में ORVM, ORVM mounted turn indicator काफे attract लगते है exterior door handle body color मिलते है कार के interior dual tone में काफे stylish और attract लगते है कार के front में disc break rear में drum brake मिलता है Power assisted electric steering के साथ ये कार आती है दोर की इंटरनल डिजाइन, इंटरनल डोर हैंडल, एट फोल्डिंग के साथ ओर वीम्स मिलते हैं, विंडोस के कंट्रोल, चाल सेप्टी लोक, डोर के उपर हाड फिनिश मिलते हैं, नीचे बॉटल होल्डर के लिए जगा, लाइट के कंट्रोल्स, इंजिन सा स्टॉप बट इंटरन, फोग लाइट बटन, इको, लोक अनलोक अब बटन, एस इवेंट्स की डिजाइन, एस इवेंट्स की आराउंड सिलुवर इलेमेंट मिलता है, स्टेरिंग के उपर टाटा का लोगो स्टेरिंग मांडड कंट्रोल के साथ ये कार आती है, दोस्तों अब हम बात करन इस टुए एमटे आपको इस कार मिलता है, क्लॉक डिजिटल मिलती है, लो लेवल फ्यूल वर्निंग, डोर अजर वर्निंग, गियर इंडिकेटर के साथ ये कार आती है, डिस्पले की डिज़न का फिस्टाइल इस एक ट्रेक्ट लोगते है, कई सारे फीचर्स आपको इंस् बहुत सारे कंट्रोस आपको स्टेरिंग के उपर मिलते है, स्टेरिंग एजस्मेंट टेल्ट वाली मिलती है, स्टेलिस्कोपिक एजस्मेंट आपको इस विरेंट में नहीं मिलती है, स्टेरिंग के लाइट साट को लाइट के कंट्रोस मिलते है, स्टेरिंग के लेट साट क कुई स्कार मिलता है सरे फीचर्स आपको डिस्प्ले में मिलते है स्क्रिन के ओपर हम इस कार का रिवर्स पार्किंग कैमेरा विद गाइडन्स की फंक्शनिंग देख रहे है यह फीचर्स नए ड्राइवर्स के लिए काफ़े हिलफूल है बहुत ही बढ़िया विव आपको इ कार मिलता है हजार लाइड का बटन ये इसे वेंट इस के आरउंड सिल्वर इलेमेंट मिलता है HERE आत्मी तो छाहिए शोर मेरे शुर्ट के सामाध्यृ के साथ आरी कंडिशनर दो ट्विन कब फोल्डर स्क्रीन के उपर मैं इस कार के कीज की डिजाइन देख रहे है कीज के उपर लॉक औंड़ग का बटन होल्ड का बटन मिलता है टाटा का लोगो मिलता है काफी कमफर्टेबल ड्राइवर आर्म्रिस्ट के साथ ये कार आती है आर्म्रिस्ट की नीच आपको स्टोरेज मिलता है मैकेनिकल पार्किंग ब्रेक रियर एस इवेंड्स इस कार के सिट्स फैब्रिक्स के बने हुए है काफी कमफर्टेबल सिटिंग के साथ ये कार आती है फ्रन्ट और रियर में अड्जेस्टेबल हेड्रेस मिलते है इंटर्नल डोर हैंडल विंडोस के कंट्रोल डोर के उपर हाड फिनिश मिलती है नीचे बॉटल होल्डर के लिए चगा कार के फिटर फिनिश बहुत ही बढ़िया है दोस्तो अब हम चलने वाले इस कार के कितना स्पेस मिलता है कितना कॉमफ़ट मिलता और लेग रूम कितनी मिलती है डोर की इंटर्नल डिजाइन हम स्क्रीन के उपर देख रहे है कार की सेड़ प्रोफाल और रियर प्रोफाल काफी स्टाइल यूशर एट्रेक्टिव लगती है ये लिए टेल लेट्स के साथ ये कार आती है रियर डोर, एक्स्टिरियर डोर हैंडल ब्लैक कलर में मिलते है कार की रियर सिटिंग हम स्क्रीन के उपर देख रहे हैं काफी कमफर्टेबल सिटिंग के साथ ये कार आती है बहुत ही बड़िया स्पेस मिलता है इंटर्नल डोर हैंडल, विंडोस के कंट्रोल, डोर के उपर हाड़ फिनिश, नीचे बॉटल होल्डर के लिए जगह मिलती है स्क्रिन के उपर में इस कार के डैश्बोर्ड की डिजाइन देख रहे है काफ़े अट्रेक्टिव स्टाइलिस डैश्बोर्ड आपको इस कार मिलता है, इंटिरियर काफ़े प्रीमियम मिलते है बहुत ही बड़िया लेगरूम के साथे कार आती है, रियर सिड़ बैक पॉकेट्स, रियर इस इवेंट्स यहाँ पर आपको स्पेस मिलता है, नीचे चार्जिंग पॉर्ट मिलता है, ग्रैब हैंडल, इंटरनल डोर हैंडल, विंडोस के कंट्रोल, डोर के उपर हार्ट फिनिश, नीचे बॉटल होल्डर के लिए चग़, कार की सिटिंग काफ़े कमफर्टेबल है, सिट बेल टैंक आमरेश्ट के उपर आपको ट्विन कफोल्डर नहीं मिलता है, रियर पैसेंजर सिट टाइप बेंच वाले मिलते है, ब्लैक और वाइट कलर में डियोल टोर इंटियर काफ है अट्रेक्टिव लगते है, रियर सिट सम फुली फोल्ड कर सकते है, दोस्तों अब हम चलने वाल रियर की लुक्स के से लगते है, आपको इस कार में कितना बूट स्पेस मिलता है, कार की लेंध है 3.827 मीटर्स, विट थे 1.742 मीटर्स, हैट है 1.615 मीटर्स, विल बैस है 2.45 मीटर्स, कार के रियर लुक्स काफ़ी स्टाइल इस और अट्रेक्टिव लगते है, ये लिदे रिफ्लेक्टर, रियर परकिंग सेंसर, नंबर प्लेट के लिए जगा, नंबर प्लेट लाइट, 187 मीटर्स के साथ है कार आती है, एक्जास्ट पाइप, शार्क फिन रूप मांटेड अंटिना, रूप रेल्स, छोटा सा स्पोईलर, स्टॉप लाइट, देव मोटर्स की काशिंग, रियर डिफॉगर, रियर वाइपर, फाइडोर्स के साथ यह कार आती है, अब हम चलने वाली इस कार के बूट स्पेस के ओर, कार की इंटिरीर से से देख रहे है, काफी श्टाइलिश इंटिरीर आपको इस कार मिलता है, पारस्लिट्रे, 66 लिटर के बूट स्पे आपको इस कार मिलते है। मिंड़ा के एड़ोर्निंग ट्रेंगल्स को मिलते है। मेकेनिकल जैक के साथ ये कार आती है। मिंध केओ में इस कार के शती armas लेख रहे है। संन्राव्रब मुत्यक्रिश नहीं सेकता है। स्पेर्विल की टायर साइज देख रहे है 185 x 70 R15 का स्पेर्विल आपको इस कार मिलता है इस कार की फिर्ट टैंक कैपेसिटी 37 लीटर से बहुत सारा सामान आप बुट में रख सकते है लोकिंग के अरेज्मेंट डोर हैंडल नंबर प्लेट लाइट्स अनलोक का बटन लोकिं दोस्तों हम बात करने वाले इस कार के ब्रेकिंग और ट्रैक्शन के बारे में एंटी लॉप ब्रेकिंग सिस्टीम इलेक्ट्रोनिक ब्रेक्ष्ट डिस्टिबिशन सिस्टीम इलेक्रान स्टैबलिटी प्रोग्राम के साथे कार आती है कार के इंटीरियर सम स्क्रीन के उपर देख रहे हैं, बोनेट ओपन करने के लिए लिवर, फ्योलिड ओपनर, बहुत ही बड़िया स्पेस आपको इस कार मिलता है, स्क्रिन के ओपर में इस कार का डाइटोना ग्रे विद ब्लैक रूप कलर देख रहे हैं, जो के बहुत ही बड़िया और स्टाइलिश लगता है, एक यह कार प्रोडूस करते है, 87BHP पावर, मैक्जिम टॉर्क अफंडेड़न फिप्टीन न्यूटन मिटर, फ्रेंट विल ड्राइव के साथ यह कार आती है, ब्रेक विल टैंक, वाइप रोटर फिल करने की जगह, कूलन टैंक, इंजिन विल टैंक, रेडियेटर, बैटरी की पोजिशन, लॉक अनलोक के अरेश्मेंट, एम्टी ट्रांसमिशन के साथ यह कार आती है, इस कार के इमिशन स्टैंडर्ड बीए सिक्स फेस्टू की नुसार है, आइडियल स्टार स्टॉप आपको इस कार मिलता है, दोस्तों हम बात करने वाले इस कार के मुस्ट इंपोर् आपको इस कार मिलती है, अट्रेक्टिव लोक्स काई सारे प्रीमियम फीचर्स और बड़या परफर्मंस के साथ आने वाली एक कार आपको बहुत पसंद आएगी, आपके पसंद की टाटा कार खरिदने के लिए जरूर विजट करें, थेंक यू फर वाचिंग, एस टेट न you know for more interesting updates don't forget to like subscribe and share, thank you have a nice day.